इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके Realme के किसी भी डिवाइस में आप स्क्रीन कास्ट कैसे कर सकते हैं। तो स्क्रीन कास्ट करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने फ़ोन में आ जाना है, ठीक है। फ़ोन से नीचे नोटिफिकेशन को स्वाइप कर ले। अगर आपको यहाँ पर स्क्रीन कास्ट नहीं दिख रहा है तो इस आइकन पर जाएं और यहाँ पर आपको स्क्रीन कास्ट नज़र आ जाएगा। देखिए मेरा स्क्रीन कास्ट यहाँ पर इस तरीके से था, तो मैंने इसे उठाया और यहाँ पर स्क्रीन कास्ट को ले गया, ठीक है। तो आपको भी इसी तरीके से पहले स्क्रीन कास्ट को लेके आ जाएं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, स्क्रीन कास्ट पे लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ से ये ऑन होना चाहिए, ठीक है। ऑन कर लें। अब सिंपली आप यहाँ पर फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं, तो यहाँ पर वाईफाई में चले जाएं और जैसे कि मैंने देखिए यहाँ पर वाईफाई कनेक्ट किया है, तो आप भी अपने घर का वाईफाई अपने फ़ोन में कनेक्ट कर ले। इसके बाद आपको क्या करना है,
इसके बाद आपको अपनी टीवी में आना है और यहाँ पर सेटिंग्स में आइए और यहाँ नेटवर्क में आइए और जैसा कि मैंने यहाँ पर वाईफाई टीपी लिंक कनेक्ट कर रखा था अपने फ़ोन में, आपको भी अपनी टीवी में वही वाईफाई कनेक्ट करना है। यानी कि जो भी फ़ोन में आपके कनेक्ट है वाईफाई, वही वाईफाई आप अपनी टीवी में कनेक्ट करें। तो इसे मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट होने के बाद आपको अपने फ़ोन में आ जाना है। यहाँ पर आपको एम एक्स प्लेयर पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको कास्ट का ये आइकन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है और नीचे आपको आपकी टीवी का नाम दिखाई दे जाएगा। तो इस पे आपको इसे कास्ट कर लेना है। तो आप देखेंगे कि आपकी टीवी में एम एक्स प्लेयर का यहाँ पर आइकन शो हो जाएगा। तो इसके बाद आपको क्या करना है, अपनी कोई भी वीडियो ढूंढ लेनी है। जैसे अगर आपके फ़ोन में ऑलरेडी वीडियो है तो यहाँ पर जैसे मैं डाउनलोड में मेरी वीडियोज़ है, मैं इस वीडियो को चला देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये वीडियो चालू हो गई है।